हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोगों को पता है कि कल JKSSB ने अभी हाल ही में एक जनवरी का स्केड्यूल अपलोड किया था जिसमें एग्ज़ाम बताए गए थे। जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम आप लोगों का रखा गया है ठीक 20 दिन के बाद। तो उसके बाद बहुत सारे बच्चों को बहुत सारे तरीके के डाउट थे, तो आज ये वीडियो हम स्पेसिफिकली आप लोगों के लिए लेके आए हैं ताकि एक पूरा 20 दिन की स्ट्रेटजी को डिस्कस करें, किस तरीके से क्लासेस होंगी, किस तरीके से हम यानी कि TRIPLE S आपकी हेल्प करेगा, क्या-क्या चीज़ों को फॉलो करना है जिससे कि हमें at the end of the day result मिले। क्योंकि हम लोग मेहनत कर रहे हैं ताकि हम लोगों को रिजल्ट चाहिए। हम लोगों को भी आप लोगों के सिलेक्शन के रूप में रिजल्ट मिलेगा, आप लोगों को खुद के सिलेक्शन के रूप में रिजल्ट मिलेगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। अभी आज हम जूनियर असिस्टेंट को डिस्कस करेंगे, लेकिन आज शाम को या कल सुबह आपको फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का एक लेक्चर मैं यहाँ पे दे दूंगा जिसमें हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से क्लासेस होंगी, क्या आपको अब इन लास्ट के एक महीने में करना है, और जो आपका JKPSI की क्लासेस हैं किस तरीके से हम लोग ये कंडक्ट करवाएंगे। एक एक पर्टिकुलर वीडियोस आपको पहले मैं दूंगा जिसपे हम लोग ये डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम जूनियर असिस्टेंट के चलते हैं सिलेबस के ऊपर। अभी तक आप लोगों ने टाइपिंग टेस्ट दे दिया है। आप लोग अगर आज ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग ये टेस्ट क्वालिफाई करके आए हुए होंगे। आप लोगों को इतना आइडिया है कि ये आपका 20 मार्क्स का पेपर था। अगर आप 35 पे ख़त्म कर रहे हैं तो आपको 7 नंबर मिलेंगे, 40 पे कर रहे हैं तो आपको 8 मिलेंगे। इस हिसाब से आप इसको 5 के मल्टीपल से कैलकुलेट, 5 से डिवाइड करके अपने मार्क्स निकाल सकते हैं। अब जो दूसरा पेपर है जिसे हम लोग फेज सेकंड कहते हैं वो है आपका 80 मार्क्स का। और अब हम बात करेंगे थोड़ा सा डिटेल इस पे। देखो, सबसे पहले क्या चीज़ें हैं जो अभी हमें करना है सिलेबस डिस्कस करने से पहले। यहाँ पे आप लोग चीज़ देख रहे हैं रिवाइज और Analyse. बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका ये टाइपिंग टेस्ट अक्टूबर में ख़त्म हो गया था, और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आज लास्ट शिफ्ट पे, सॉरी कल लास्ट शिफ्ट पे जाएंगे 31 दिसंबर को। अभी तक उनका टाइपिंग भी ख़त्म नहीं हुआ। तो क्या किस तरीके से चीज़ें होंगी, आप लोगों ने जितना भी पढ़ा है, जो हम लोगों ने आपको पढ़ाया है, जो लोगों ने आपने खुद ने पढ़ा है, कहीं से भी किसी भी सोर्स से पढ़ा हो, आप लोगों को उसको करना है रिवाइज। और रिवाइज के साथ साथ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है Analyse करना चीज़ों को। आपकी अपनी परफॉर्मेंस को आपको Analyse करना है। Analyse और Revise के लिए आपको क्या हमने सजेस्ट किए हैं, ओलीबोर्ड की ऐप पे आप लोग मॉक टेस्ट देते आ रहे हैं। आप लोगों को ये मॉक टेस्ट ही देने हैं। क्या स्केड्यूल होगा मैं अलग से आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। अभी अगर आप लोगों ने ये टेस्ट नहीं लिए आप लोग ले सकते हैं। सिर्फ ये लास्ट न्यू ईयर के लिए आपको 35% डिस्काउंट पे ये सब अवेलेबल होगा ओलीबोर्ड की ऐप पे। कोड यूज़ आप लोग कर लेना HNY happy new year, तो आप लोगों को 35% डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही साथ जो बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक तैयारी शुरू ही नहीं की, आप लोगों के लिए भी एक और चीज़, आप लोग अगर ओलीबोर्ड की ऐप पे जाते हैं गूगल प्ले स्टोर में, इसको डाउनलोड करते हैं, आप लोगों को यहाँ पे दिख जाएगा थोड़ा सा स्क्रॉल जे एंड के एग्जाम्स पे जाना, आपको दिख जाएगा JKSSB Junior Assistant. यहाँ पे आपको डिटेल नोट्स, मॉक टेस्ट जो हम लोग अभी देंगे, सेक्शनल टेस्ट के साथ साथ वीडियो कोर्स भी मिलेगा। अब जिन्होंने तैयारी करी ही नहीं है, आपको मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा आप लोग सिर्फ ये लेक्चर्स देखो। इसके साथ क्या करना है वो मैं आपके पास आऊंगा। यहाँ पे आपको न्यूमेरिकल एंड रीजनिंग एबिलिटी के लेक्चर्स मिल जाएंगे वीडियो फॉर्म्स में, जिसमें आपको सारे के सारे दिख जाएंगे। साथ ही साथ आपको जीके के मिल जाएंगे, इंग्लिश के मिलेंगे और कंप्यूटर के भी सारे के सारे वीडियोस लेक्चर आपको मिल जाएंगे। अभी डिस्काउंट पे सारा कोर्स, यानी कि ये जो पूरा आपका चल रहा है जूनियर असिस्टेंट का सारा का सारा, ये आपको बारह सौ रुपये में notes, mock test, sectional test और वीडियो कोर्स मिल जाएगा अगर आप कोड यूज कर लेंगे एच एन वाई का। ठीक है, अब हम बात करेंगे थोड़ी सी सिलेबस पे, थोड़ा सा डिटेल में। अब पहली चीज क्या है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। सबसे पहली सेक्शन है जनरल इंग्लिश। अभी तक जेकेएसएसबी ने जितने भी पेपर निकाले हैं, जितने भी एडवर्टीजमेंट आई है, हर एक में इंग्लिश सेक्शन आप लोगों को देखने को मिली है। और ये जो सेक्शन है, अब मैं आपको बताऊंगा इसको करना किस तरीके से। आप लोगों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे और हमारी TRIPLE S की ऐप पे दो पीडीएफ मिल जाएंगे, एक जिसमें आपके जेएसए के जितने पेपर हुए हैं कंडक्ट वो, और दूसरा आपका जो पेपर कंडक्ट हुआ है आपका सब ऑडिटर का। जेएसए में इंग्लिश नहीं थी, सब ऑडिटर में आपको इंग्लिश आई है पेपर में, और सेम सिलेबस आपको आया है। आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि जेकेएसएसबी किस लेवल पे क्वेश्चंस को पूछ रहा है। अभी तक जो लेवल रहा था वो इजी टू मॉडरेट रहा है। आप लोगों को क्या करना है, अब आपको थोड़ा सा मैं यहाँ पे स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा। सबसे पहली चीज़ क्या है, अगर आप लोगों ने ये चीज़ें नहीं पढ़ी हुई पहले, आप लोग इस पे थोड़ा सा काम करें। काम किस तरीके से, रोज के इडियम फ्रेजेस को पढ़ना शुरू कर दीजिए, एक्टिव पैसिव की प्रैक्टिस शुरू करें, प्रीपोजिशन और साथ ही साथ नरेशन। ये आपको कम से कम भी छः से सात नंबर की पेपर में दिखेगी। और लेवल इसका ईजी है, पेपर में लेवल एसएससी की इंग्लिश पूछी जा रही है, ना ही बैंकिंग की। दो तरीके की आपको इंग्लिश देखने को मिलती है, एक बैंकिंग एग्जाम्स की और एक एसएससी एग्जाम्स की। ये बैंकिंग एग्जाम्स की नहीं है, एसएससी एग्जाम की है। आप लोगों के लिए मैं खुद जो जितने भी जेएस सब ऑडिटर के एग्जाम हुए थे उसका इंग्लिश का पेपर यहाँ पे आके डिस्कस करूंगा। अभी तक मैंने एक प्रैक्टिस सेट करा था जिसमें चालीस क्वेश्चन थे, मैं ऐसे चार पांच सेट और लेके आऊंगा जिसमें सारा का सारा हम डिस्कस करेंगे, ताकि आप लोगों का जो फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का पेपर है उसमें भी आपको हेल्प हो जाए। वहां पे दस नंबर की सेक्शन है, तो इंग्लिश आपको यहाँ पे मैं लेके आऊंगा। लाइव क्लासेस जो हमारी चलती है रोज रात को दस बजे, उस फॉर्म में मैं आपको इंग्लिश यहाँ पे करवा दूंगा, ऑल्टरनेट डेज पे या हर दो दिन के बाद एक पे। तो ये बीस नंबर की सेक्शन में आप लोगों को क्या करना है अभी के लिए, आप लोगों को रूल्स को थोड़ा सा पढ़ना है। अगर आप लोगों ने ऑलिव बोर्ड का कोर्स लिया है आप लोग इनके लेक्चर्स देख सकते हैं, अगर आपने नहीं दिया तो आप लोग इसको अपने एंड पे पढ़ सकते हैं। एसएससी की कोई भी बुक आप उठा के इसको कर सकते हैं, या फिर ऑलिव बोर्ड के नोट्स पे भी आपको ये सब देखने को मिल जाएगा। हम लोगों ने भी इसकी वीडियो क्लासेस आपको प्रोवाइड करी है, प्लेलिस्ट में आपको दिख जाएगी। दूसरी सेक्शन पे आते हैं अब यहाँ पे General awareness with special reference to Jammu and Kashmir UT 20 marks की सेक्शन है। आज भी वीडियो बना रहा हूँ दिसंबर में, आप लोगों का पेपर है जनवरी में, मेरे पास आना अगर ये चीज़ नहीं हुई, जो हम लोगों ने आपको सीरीज करवाई है नो योर डिस्ट्रिक्ट, इसमें से अगर आपको चार से पाँच क्वेश्चन इन बीस में से नहीं दिखे, आप मेरे को आके कहना कि आप लोग, आपने कहा था नहीं हुआ। जो ये पार्ट आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे लास्ट में, ये सारा का सारा पार्ट है आपका नो योर डिस्ट्रिक्ट में cover. History, economy, geography, heritage and culture, tourist destination, ये सारा का सारा हम लोगों ने यहाँ पे कवर करवाया है। चार से पाँच नंबर का ये आपका यहाँ पे कंप्लीट है। और साथ ही साथ नो योर डिस्ट्रिक्ट का आपका टेस्ट होगा आज TRIPLE S ऐप पे, ये ऐप पे टेस्ट होगा, लेकिन एक जो प्रॉपर एमसीक्यू बेस्ड वीडियो होगी जो मैं आपके लिए लेके आऊँगा वो मैं आपको जल्दी बता दूंगा। कोशिश करूंगा कि मैं इसी हफ्ते में लेके आ जाऊं, तो ये आपके लिए मैं लेके आ जाऊंगा। चार से पांच नंबर का बीस में से हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। इसके बाद अब यहाँ पे बात करते हैं करंट इवेंट्स के ऊपर। अगर हम अगर हम जाएं, मैं आप लोगों के लिए जल्दी ही एक ईयरली राउंड अप वीडियो लेके आऊँगा, जिसमें जो भी इंपॉर्टेंट समिट्स थे, जैसे मैंने पहले भी आप लोगों के लिए लाया है, जिसमें military exercises, global index, Tokyo Olympics, ये सब मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है। ईयरली राउंड अप मैं यहाँ पे ले आऊँगा। इसके अलावा इंडियन कल्चर की अगर मैं बात करूं, culture heritage and freedom struggle movement, ये हम लोगों ने आपको करवा दिया है। आर्ट एंड कल्चर के एमसीक्यूज अंकुश मैम ने आपको करवाया है, पढ़ाया मैंने था, सारी चीज़ें कवर है। अभी तक जितने भी पेपर हुए हैं JKSSB के द्वारा, जो आपके अगस्त से शुरू हुए थे, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो हम लोगों ने इस टॉपिक से, पर्टिकुलर टॉपिक से कवर ना कराया हो। Demography census, important river lakes, weather, climate, crops, means of transport और पॉलिटिकल फिजिकल डिवीजन, ये सब आपका कवर है। अगर कोई बच्चा इसको अच्छे से फॉलो करेगा, अगर आप सिर्फ हमारे सोर्स से ही फॉलो करोगे, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आप लोग तब भी इस सेक्शन में बारह से ज़्यादा नंबर लेके आ सकते हो। ये तो थी बात जनरल अवेयरनेस की। अब बात करते हैं न्यूमेरिकल और रीजनिंग एबिलिटी की। देखो, हम लोगों ने इसकी क्लासेस शुरू करी थी, हम लोगों ने पहले भी इसके बारे में पढ़ाया हुआ है। अभी हम लोग एवरेज करवा रहे थे, लेकिन हम लोगों ने percentage, number system, profit loss ये आपको पहले करवाया है। ये सारा एक सिस्टमेटिक वे में मैं क्या करूंगा, मैं कोशिश करूंगा आपको प्लेलिस्ट का लिंक हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड कर दूं, या फिर मैं कोशिश करूंगा एक फ्री कोर्स बना दूं जो हमारी टीम ने पढ़ाया है, वो आपको हमारी ऐप पे दिख जाएगा। ये फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स होगा, कुछ आपको पे नहीं करना, बस आपको एक सिस्टमेटिक वे में सारी की सारी वीडियोस मिल जाएंगी बेसिक अरिथमेटिक की और जो हमारी रीजनिंग है इसकी। अब दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ ये है कि जो सब ऑडिटर का एग्जाम था उसमें भी ये सारी चीज़ें थी। पेपर में मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चंस आए थे। मेंटल एबिलिटी आपके हेल्थ एंड मेडिकल डिपार्टमेंट का जो पेपर था उसमें भी आए हैं। कोशिश क्या करनी है अब आप लोगों को, आपको रिवाइज तो करना ही करना है जो आप लोगों ने पढ़ा है, साथ ही साथ अब Analyse करना है। Analyse क्या होगा, Analyse आपके लिए सबसे बेस्ट तरीका क्या है, एक या तो आप क्या करो, या तो आप आके मॉक टेस्ट दे दो, जो यहाँ पे आप लोगों को मैंने अभी बताए, ये तो हम देंगे। इससे क्या होगा, नए क्वेश्चंस होंगे, सब लोग टेस्ट देंगे। अभी आप लोग वीडियो देख रहे हो, मुझे पता है मैक्सिमम बच्चे अटेम्प्ट करेंगे। आप लोग टेस्ट दोगे, आप लोगों को खुद का रैंक दिखेगा स्टेट में क्या चल रहा है अभी के लिए। और बहुत ज़्यादा वैकेंसीज है इस एग्जाम में, इस रिक्रूटमेंट में अभी तक सबसे ज़्यादा वैकेंसीज हैं। दूसरी चीज़ क्या होगी, दूसरी चीज़ आपको अगर खुद को Analyse करना है, वो पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पे पड़ा है, मैं वापस से डाल दूंगा, मैं ऐप पे भी डाल दूंगा। आप लोग डाउनलोड करके क्या करें, आप लोग प्रैक्टिस करने की कोशिश करें, देखो क्या आपसे वो क्वेश्चन निकल रहा है या नहीं। अब अगर इनके हिसाब से वो क्वेश्चन नहीं निकल रहा तो उसका क्या करना है, उसको आप लोग कुछ नहीं करें, उसको आप हमारे फेसबुक ग्रुप पे पोस्ट कर दो। आपको वहाँ पे बहुत बच्चे हैं, एक दूसरे की सब हेल्प करते हैं, तभी हम लोग ज़्यादा अच्छा यहाँ पे रिजल्ट लेके आते हैं। अगर कोई क्वेश्चन ऐसा है जो आप लोगों को दिखा नहीं सॉल्व हो रहा, आप लोग उसको बेझिझक हमारे फेसबुक ग्रुप पे अपलोड कर दो, वहाँ पे आपको उसका सोल्यूशन मिल ही जाएगा। और अगर इनकेस मैं आपके लिए मेंटल एबिलिटी का भी प्रैक्टिस सेट जो है वो लेके जल्दी ही यहाँ पे आ जाऊँगा, ठीक है। इसके बाद लास्ट सेक्शन जो है बेसिक कंसेप्ट ऑफ कंप्यूटर्स, यहाँ पे ये जो सेक्शन है, ये सेक्शन सारी की सारी आपको अंजुम सर ने पढ़ाई है। अंजुम सर ने सारी की सारी क्लास आपकी इसमें ली है। लेकिन अब आपके लिए क्या है, अंजुम सर थोड़े से बिजी हैं, जेकेपीएसआई कोर्स में आपको अंजुम सर दिख जाएंगे। लेकिन मैं अब क्या करूंगा, मैं आपके लिए यहाँ पे एक अलग से सर हैं हमारे, उन्होंने आपको जूनियर असिस्टेंट की क्लासेस करवाई थी, लव सर हैं, उनको बोलूंगा कि वो आपकी हेल्प करें आपके लिए यहाँ पे प्रैक्टिस सेट बना के, ताकि आप लोगों को कंप्यूटर सेक्शन जो है वो कवर हो जाए। 80 नंबर की सेक्शन है, मैंने आपको बता दिया है, आराम से पढ़ोगे, बिना पैनिक हुए पढ़ोगे, 20 दिन बहुत ज़्यादा होंगे आपको ये करने के लिए। अब मॉक टेस्ट किस तरीके से देने हैं, हम थोड़ी सी उस पर भी बात कर लेते हैं। मॉक टेस्ट हम लोग देंगे हर 3 दिन में एक, जिससे कि हम लोगों को पता चल जाए कि हम लोग कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं, कितनी इंप्रूवमेंट हमें चाहिए। अब बच्चों को एक और चीज़ मैं बताता हूँ, यहाँ पे जो कन्फ्यूजन आ रही है वो ये आ रही है कि अभी तक हम लोग जैसे जूनियर असिस्टेंट का हमारा टाइपिंग क्वालिफाई है, हम लोगों का फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का एग्जाम सामने है, हम लोगों ने जेकेपीएसआई का भरा है, तो अब हम लोग किसकी तैयारी करें। सिंपल अप्रोच हमेशा ध्यान में रखना, अगर आप लोगों ने इसका टाइपिंग क्वालिफाई किया है तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप ये क्वालिफाई कर सकते हो। जो जो यहाँ पे सिलेक्शन होगी, परसेंटेज ऑफ सिलेक्शन बच्चों की, वो सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे टाइपिंग में ही बाहर हो चुके हैं। आप लोग टारगेट सिर्फ जूनियर असिस्टेंट का फिलहाल रखो, जब जूनियर असिस्टेंट हो जाएगा, या फिर अगर आपकी फाइनेंस की तैयारी भी बहुत अच्छी है तो आप लोग इसको भी टाइम दो। अब फाइनेंस में ये सारी सेक्शंस हैं, थर्टी मार्क्स का ये है, दस नंबर के आपके यहाँ पे थर्टी मार्क्स की आपकी जीके है, बाकी दस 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 नंबर का है, तीस चालीस तीस चालीस पचास नंबर आपके यहाँ से फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के भी देखने को आपको मिल जाएंगे। तो इसकी तैयारी अच्छे से करो ताकि ये क्वालिफाई हो।
उसके बाद सोचेंगे फाइनेंस के बारे में। फाइनेंस आप साथ में कर सकते हो क्योंकि एक साल का टाइम आपको फाइनेंस के लिए मिला था, जो मैं मानता हूँ कि मोर देन सफिशिएंट है किसी भी रिक्रूटमेंट के लिए। जेकेपीएसआई को अभी के लिए आप लोग मत सोचें, आराम से तैयारी करोगे आप लोगों को बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। देखो पैनिक करोगे तो दिन वेस्ट करोगे, ये मैं चीज़ मान के चलता हूँ। अगर आप लोग आराम से तैयारी करोगे आप लोगों को ज़रूर इसमें एक अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा अपने पेपर में। जब आप जाओगे खुद के अंदर ही आप लोगों को एक अलग सी एनर्जी दिखेगी, क्योंकि सबके लिए ये चीज़ अभी नहीं है। बहुत सारे बच्चे पैनिक करें। इनफैक्ट हम लोग जो हमारी टीम है अभी रात के 12-12 बजे तक हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि किस तरीके से सिलेबस जो है आपका JKPSI का कंप्लीट करा जाए, क्योंकि बाकी का बाकी सारी सेक्शन जो पेपर हैं वो तो हमने ऑलमोस्ट ख़त्म करवाए हैं सिलेबस। एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है तो वो निभाएंगे भी हम लोग। तो आप लोगों को बस ये बताना हूँ कि पैनिक करने की बजाय कोशिश करो कि खुद अपना जो दिन है इसको ब्रेक करो चार शिफ्ट में। कोशिश करो हर एक सेक्शन को इक्वल टाइम दो, अगर कोई वीक है उसको थोड़ा सा ज़्यादा दे लो, लेकिन रिजल्ट आपको मिलेगा। मैंने आपको बता दिया चीज़ें करनी किस तरीके से हैं। और अगर जो लोगों ने नहीं पढ़ा हुआ, कोचिंग में जाओगे पंद्रह बीस हज़ार रुपये दोगे, टाइम वेस्ट होगा। घर पे बैठ के आराम से आप लोग पढ़ सकते हो अपने टाइम के अकॉर्डिंग। यहाँ से भी एक्स्ट्रा हेल्प ले सकते हो, वीडियो कोर्सेज सारा अवेलेबल है, नोट्स ये सब आपको मिल जाएगा। किसी भी एक पे क्लिक करना, एक लॉक सा बना होगा, यस श्योर पे जाना, वहाँ पे आप लोगों को कोड लिख लेना एच एन वाई, और ये बारह सौ रुपये में आपको सब मिल जाएगा। सेक्शनल टेस्ट तभी अटेम्प्ट करना जब सारा सिलेबस हो जाएगा। तो ये आप लोगों के लिए ही बेशक मान के चलो कि ये ऑफर आया था इनका, तो आप लोग ये कर लेना, थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो चलो ये था एक सिंपल सी स्ट्रेटजी आप लोगों को जो मैंने कहा है कि लाइव क्लासेस में मैं करवाऊंगा वो तो मैं करवाऊंगा ही, बाकी कंप्यूटर का टेस्ट आपके लिए आ जाएगा, नो your district का टेस्ट ऐप पे अवेलेबल है, आप लोग वो दे सकते हैं। एक सबसे बड़ी चीज़ क्या करना, एक बार सिलेबस को ना वापस से एक बार हैंड रिटन अपने हाथों से एक बार इसको लिख लेना, ताकि आपको खुद ही आइडिया हो जाए। जिस चीज़ को पढ़ते जाओगे उस चीज़ को आप लोग क्रॉस करते चलना, और जिस जैसे जैसे क्रॉस बढ़ना शुरू हो जाएंगे वैसे वैसे कॉन्फिडेंस और बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो चलो आज के लिए सिर्फ इतना ही रखेंगे। इस पेपर का जो सिलेबस है वो अभी तक सबसे इजी है जितने भी JKSSB की रिक्रूटमेंट हो रही है, क्योंकि जो इसका टाइपिंग वाला फेज था वो सबसे डिफिकल्ट था बाकियों के कंपैरिजन में। तो चलो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अब आप लोगों से जल्दी फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का जब हम लोग सिलेबस डिस्कस करेंगे, और जल्दी ही मैं आपके साथ JKPSI का सिलेबस भी डिस्कस करूंगा। तो अभी के लिए इजाजत दीजिए, मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ। Bye bye, take care, all the best, have a nice day. मेहनत करो, पैनिक मत हो, क्योंकि सिलेक्शन आप ही की होगी, आप ही में से लोगों की होगी। बीस दिन जो अच्छे से इसको एक टाइम मैनेजमेंट, तभी मैं कहता हूँ पेपर से दस दिन पहले बीस दिन पहले बहुत क्रूशियल होते हैं। अच्छे से टैकल करोगे तो अच्छा से अच्छा रिजल्ट आप लोगों को मिलेगा। तो चलो bye bye, take care, have a nice day.